सो हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि हमारी एग्ज़ाम पोस्टपोन होने वाली है या नहीं, हमारी जो मॉक टेस्ट है वो होने वाली है या नहीं, उसके बाद में हमें हॉल टिकट कहाँ से मिलेगा, कब मिलेगा। ओके, तो हॉल टिकट के बारे में सब जो डिटेल है इस वीडियो में मैं दूंगा। ओके सो गाइस, जब एग्ज़ाम होगी तब होगी, एग्ज़ाम की जो अपडेट है मैं बताने वाला हूँ। बट उससे पहले एक चीज़ बताने चाहता हूँ कि अगर आप फाइनल ईयर में हैं, आपके पास अगर जॉब थी या नहीं है, या जॉब चाहिए आपको, तो आप जो है इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि जब भी अपनी एग्ज़ाम हो जाएगी फाइनल ईयर की जो फाइनल एग्ज़ाम है, उसके बाद में हमने जो है अभी से है एक प्राइवेट इंडस्ट्रीज से है ना कोलैबोरेट करना स्टार्ट कर दिया है। अगर आपको जॉब चाहिए तो आप जो है चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्योंकि इसके बाद जो है हम उसकी अपडेट डालने वाले हैं कि यहाँ पे इतने वैकेंसी है, वहाँ पे उतने वैकेंसी है, आपको यहाँ से जो है ज्वाइन करना है, वहाँ से ज्वाइन करना है। ओके, ये सब चीज़ें और हमारे थ्रू भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पे हम आपसे ना तो कोई कमीशन लेने वाले हैं ना कोई जो है, बस यहाँ पे जो फाइनल ईयर के मैक्सिमम स्टूडेंट है, इसलिए हमने सोचा कि हम उनके लिए कुछ कर सकते हैं। That's why हम जो है ये जो है प्रोसीजर आगे लेके जा रहे हैं। Okay, so subscribe this channel. और जब बात करते हैं हम Final year exam की, जो मैटर है वो पहले समझ लेते हैं कि मैटर क्या है। ओके, जो भी अदर देन टीचर्स मतलब नॉन टीचिंग स्टाफ जो भी है वो जो है वो स्ट्राइक पे चला गया है। ओके, अब वो स्ट्राइक पे क्यों गया है? क्योंकि जो सेवन पे कमीशन है वो जो है उनको एप्लीकेबल नहीं है, उनको इम्प्रूव मतलब इम्प्लीमेंट नहीं किया, उसके लिए जो है उनको हो गया है प्रॉब्लम। वो चाहते हैं कि उनके लिए भी जो है वो इम्प्लीमेंट हो, तो इसीलिए वो स्ट्राइक पे गए हैं। उन्होंने जो है, जो है उन्होंने ही सोचा है कि फाइनल ईयर के जो स्टूडेंट है उनकी एग्ज़ाम जो है कंडक्ट करनी है, इसलिए जो है हम स्ट्राइक पे जाएंगे, तो शायद हमारी जो भी आ, मतलब इम्प्लीमेंट करना चाहते हैं हम वो इम्प्लीमेंट हो जाएगा। तो इसीलिए जो है पूरे जो मतलब टीचिंग स्टाफ छोड़ के जो भी स्टाफ है वो सब जो है स्ट्राइक पे चला गया है। सो ये भी नॉन टीचिंग स्टाफ का इतना इंपॉर्टेंस क्यों है? क्योंकि टीचर्स जो है सिर्फ पेपर जो है पेपर सिलेक्ट करते हैं कि पेपर में कौन से क्वेश्चन होने चाहिए, कैसे होने चाहिए, बट जो उसके बाद की जो प्रोसीजर है वहाँ से फॉर्मेट सिलेक्ट करके फॉर्मेट लेके प्रिंट करने तक, वहाँ से उसके बाद में जो है हॉल टिकट प्रिंट करने तक, हॉल प्रिंट का हॉल टिकट का जो अरेंजमेंट है वो करने तक, उसके बाद में मार्कशीट आने तक जितना भी प्रोसेस है वो सब जो है नॉन टीचिंग स्टाफ करता है, इसलिए उनका जो है इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा है। तो उनका कहना है कि ये जो है हम जो है थर्टी सितंबर तक जो है कंटिन्यू करने वाले हैं, अगर उसके बाद भी हमारी जो कमीशन है वो अगर जो है इम्प्लीमेंट नहीं की तो हम इसको आगे बढ़ा देंगे। तो यहाँ पे सबसे इम्पोर्टेंट जो है दो ही चीज़ होने वाली है, एक तो जो है एग्ज़ाम पोस्टपोन होने वाली है, एक तो हमारी मॉक टेस्ट कैंसिल करके एक तारीख से डायरेक्ट पेपर लेने वाले हैं। तो यहाँ पे प्रॉब्लम क्या है? ओके, अगर सपोज़ हम अगर ये सोचें कि उन्होंने मॉक टेस्ट कैंसिल कर दी ओके, अगर उन्होंने मॉक टेस्ट कैंसिल कर दी तो हमारा जो फर्स्ट अक्टूबर से जो है एग्ज़ाम होगी बैकलॉग की। ओके, बैकलॉग जो है और वो रेगुलर है, जो भी एग्ज़ाम है इंजीनियरिंग की वो एग्ज़ाम स्टार्ट होगी। बट यहाँ पे प्रॉब्लम क्या है, अगर उन्होंने मॉक टेस्ट नहीं ली तो मैक्सिमम स्टूडेंट को फर्स्ट पेपर के टाइम जो है प्रॉब्लम आएगी, हंड्रेड परसेंट आएगी, क्योंकि मैक्सिमम स्टूडेंट्स को नहीं पता, इवन किसी को नहीं पता कि ये जो है कैसे वर्क करता है। जो थ्योरेटिकल हमें पता है वो अलग है, बट जो प्रैक्टिकल हम करके देखते हैं, जब मॉक टेस्ट दे के देखते हैं तो एक्चुअल जो है हम उसको फेस करते हैं, तब जाके हमें जो चीज़ें हैं सब क्लियर हो जाती है। और दूसरा जो पॉइंट है वो है मॉक टेस्ट अगर उन्होंने ली और फिर भी जो है एग्ज़ाम भी ली और मॉक टेस्ट भी ली तो क्या हो सकता है, तो यहाँ पे दो केसेस है। अगर उन्होंने ऐसा किया तो हमारे जो पेपर है वो और आगे जा सकते हैं, बट इस पर भी मतलब इस पर भी डिपेंड है कि गवर्नमेंट उनकी जो चीज़ें हैं वो अप्रूव करती है या नहीं, इम्प्लीमेंट करती है या नहीं। अगर उन्होंने एक तारीख से आगे जो है वो लेके गए स्ट्राइक तो यहाँ पे हमारी एग्ज़ाम दस दिन भी लेट हो सकती है। यहाँ पे कोई जो है, यहाँ पे कोई कुछ नहीं बोल सकता, बट इतना कंफर्म है हमारी एग्ज़ाम पोस्टपोन होने वाली है, बिकॉज अगर उन्होंने मॉक टेस्ट नहीं ली तो पहले पेपर में सबको प्रॉब्लम आने वाली है, फिर से फिर वो एग्ज़ाम कंडक्ट करनी पड़ेंगी। तो इस झमेले से बचने के लिए वो जो है वो करेंगे कि जो मॉक टेस्ट है वो भी ली जाए और एग्ज़ाम है वो भी ली जाए। फिर उसके लिए दस पंद्रह दिन जो है, और दस पंद्रह दिन नहीं बट पाँच से दस दिन जो है आपकी एग्ज़ाम जो है फाइनल ईयर की वो आगे जा सकती है। ओके, तो इसमें सबसे बड़ा क्वेश्चन है कि स्टूडेंट क्या करे। स्टूडेंट जो है प्रिपरेशन स्टार्ट रखे, प्रिपरेशन कंटिन्यू रखे, क्योंकि कौन कब कहाँ कैसे जो है एग्ज़ाम अनाउंस कर दे पता नहीं चल जाएगा। तो कि इस इसमें मत रहे कन्फ्यूजन में कि एग्ज़ाम होने वाली है या नहीं होने वाली। ठीक है, अगर एक को एग्ज़ाम हुई तो हम पहले से प्रिपेयर रहेंगे, अगर चार पाँच दिन अगर एग्ज़ाम जो है पोस्टपोन हो गई तो हम अच्छे से और प्रिपेयर कर सकेंगे। ओके, तो ये जो सब चीज़ें हैं ये जो है अपने हाथ में नहीं है, बट फिलहाल हम जो है प्रिपरेशन कर सकते हैं। अगर मॉक टेस्ट की बात की जाए तो मॉक टेस्ट देने के लिए मैकेनिकल इंजीनियरिंग और कंप्यूटर इंजीनियरिंग के स्टूडेंट्स जो है हमारा ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। हम हर रोज़ जो है मॉक टेस्ट कंडक्ट कर रहे हैं। हमारे पास अभी आठ सौ स्टूडेंट है, अब अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, इट्स फ्री. ओके, तो यहाँ पे कोई चार्जेस नहीं लगने वाले। So this topic is totally related to politics और ये जो चैनल है पूरा एजुकेशनल चैनल है, तो मैं इस पर कमेंट करना नहीं चाहूँगा, बट आपके लिए कमेंट बॉक्स ओपन है, आप जाके जो कमेंट करना चाहते हो कर सकते हैं। ओके, सही है गलत है ये आपके हाथ में, बिकॉज यू आर ऑडियंस, और आप जो है कुछ भी कर सकते हैं, कुछ भी बोल सकते हैं। ओके, नाउ अब जो है हमें क्या करना चाहिए, हमें सिर्फ पढ़ाई करनी चाहिए। ओके, सो हॉल टिकट का क्या मैटर है, तो हॉल टिकट जो है आपको सॉफ्ट कॉपीज़ में आपके मोबाइल में आ जाएगा कॉलेज थ्रू। बट अगर आपके कॉलेज का कोई भी टेलीग्राम ग्रुप या व्हाट्सएप ग्रुप से आप कनेक्ट नहीं है तो आप जो है डायरेक्ट कॉलेज में जाके बात कर सकते हैं। उसके बाद में कोई भी टीचर से कांटेक्ट कर सकते हैं, feel free to ask them, because यहाँ पे कोई आप उनको परेशान नहीं कर रहे हैं। ये जो है ये अभी उनके पास ही अपडेट है इसकी, किसी के पास अपडेट नहीं है कि हॉल टिकट आए कि नहीं आए। बट हॉल टिकट जो है प्रिपेयर हो गए हो गए, बट अभी जो स्ट्राइक चल रही है उसकी वजह से उन्होंने प्रोवाइड नहीं किए। ओके, सो आप क्या कर सकते हैं, सिंपली जो है कॉलेज को कांटेक्ट कर सकते हैं, उसके बाद में हॉल टिकट ले सकते हैं। अब हॉल टिकट में जो है आपको पासवर्ड, आईडी, लिंक, आप ऐप डाउनलोड करने की सब जो है उसमें दी रहेगी। ओके, तो यहाँ पे कोई प्रॉब्लम है ही नहीं है कि यहाँ पे आपको हॉल टिकट मिलेगा कि नहीं मिलेगा। ऑब्वियसली आपको हॉल टिकट मिलेगा, वो भी कॉलेज थ्रू, क्योंकि जीआर में ये फुल्ली मेंशन है। ओके, सो आई होप आपको जो ये वीडियो पसंद आया होगा। ओके, तो नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे अगर कोई अपडेट रही तो। मैं हर बार यही बोलता हूँ कि अपडेट नहीं रहेगी, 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 बट आ जाती है या ले जाके अपडेट। तो ये है all about the exam. Okay, अगर आपको कोई और अपडेट चाहिए तो आप जो है कमेंट बॉक्स में बोल सकते हैं। ओके, सो आई होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा।